नमर्ण नाइनटीन आई एस ओ दोस्तों आईसो मार्ग का फूर्फा में इंटरनाशनल और और स्टेंडरिजेशन यह एक नॉन गोर्मेंट और जिसके हेड़कॉर्टर जिनेवा सिर्जेलन में मौजूद है इस मार्ग का मता हुए कि जिसी प्रड़ पर आयो समाग लगा है वह प्रड़क्ट डोबली मिलता है और अगर आप यह प्रड़क्ट लोग है तो एक तरह सावन प्लस अप कंट्री और मनेफेक्ट्र दोनों की इंटरनाशनल अब ट्रेड इंक्रीस करोगे जिससे कंट्री को एकॉनमी में भी मदद मिलती है नमबर एचीन फ्रेजाइल इस इस इमेच को किसी पैकेश पेल जाता है जब उस पैकेश के अंदर को यह सैंसे की व्यश रखी हो जिससे कुई वाला जब इसे देखके तो समझ जाए कि इसे सेफली करना है कि किप इट ड्राइफ इस इमेज को किसी पैकेज़ पर स्टिक किया जाता है जो ट्रांसपोर्ट हो रही हो इस संसे डेलेवर voz समझ जाता है कि इस पैकेज पे अंदर पानी नहीं जाना चाहएं सकता है इस बॉक्स के अंदर को एलेक्ट्रोनिक गैजट हो जिससे वो पूरा का पूरा खराब भी हो सकता है नमबर 15 बूल मार्क बूल मार्क कंपनी ऑस्टेलिया की है जो वर्ल लीडिंग प्रोडूसर और वूल है एक क्रॉस दी ग्लूब और उनके प्रोड़क्ट लगभा जरसल ये लोगो प्रोड़क को इंशूर करता है कि ये प्यूर नैच्रल सिल्क से बना है ये सर्टिफिकेशन सिल्क मार्ग और्गनेजेशन ऑफ इंडिया से कंट्रोल होती है इस लोगों को तो आपने बहुती जगा देखा हुआ ये जात टेट्रा पैक्स या प्लास्टिक बैक्स पर होता है जरसल इसका ये मतला होता है कि आइटम को हम फिट से यूज़ कर सकते हैं किसी और फर्म में कनवर्ट करके इसका मतलब ये होता है दो सोई खाने में नौन मेच अड़ेड है या अड़ेड एक्स को दर्शाता है ग्रीन डॉट का ये मतलबाद दो सोई खाना 100% प्योर वेच है इसमें किसी प्रकार का नौन मेच अड़ेड नहीं है नमबर 10, CE CE मार्केटिंग एक तरह से सर्टिफिकेशन मार्क है जो हेल्थ सेफटी इनवर्मेंट प्रोडेक्शन को इंडिकेट करता है जो EEA यान European Economic Area Standard Product को दर्शाता है ये साइन जाधार आपको electronic device पर देखने को मिलेंगे जो जाधार United States से बिलॉंग करती है नमबर 9, Registered Trademark इस R sign का मतलब है कि वो product National Trademark Office से company का license मिल चुका है इंडिया में selling के लिए कुछ-कुछ country पर ये sign अभी इलिगल है कुछ-कुछ country में ये trademark अभी भी launch ही नहीं किया गया है नमबर 8, Trademark Symbol इसे हम Service Mark भी कहते हैं इस sign का मतलब होता है कि ये processing product National Trading Government Agency से unregistered है नमबर 7, Copyright दोस्तों अगर आपको ये see sign किसी product पर देखने को मिले तो इसका मतलब ये समझ लिया कि वो product Copyright है अगर किसी ने उस product की copy और replica बनाने की कोशिश की तो बनाने वाले पर legal case होना मुम्किन है नमबर 6, FPO Mark FPO Mark एक certification mark है जो सारे food packages and beverages like jam, crushed, pickles, dehydrated foods पर लगाया नाम mandatory है FPO Mark guarantee देता है कस्टोंबर्स को की product hygiene food safe environment में manufacture किया गया है जो बिल्कुल safe है खाने को नमबर 5, BIS Hallmark ये एक hallmark sign है जो के वल जोलरी पर ही लगाया जाता है जैसे gold, silver BIS Hallmark पूरे Chen को Bureau of Indian Standard control करता है ये जरा सलसा इन customer को ये guarantee करता है कि 100% pure metal है इस मतब इस gold में किसी प्रकार का impurity नहीं है जिसके इसका weight बढ़ सके नमबर 4, AG Mark या agriculture mark AG Mark दोस्तों agriculture products पर लगाया जाता है जिससे variety of cereals, pulses, essential oils, vegetables, oils को guarantee मिलती है कि वो government of India की product है जैसे precise product से बनने से लेकर sell होने के बीच में किसी भी टाइप की private limited company नहीं use होती है नमबर 3, Indian Standard Institution ISI Mark ये mark तो आपने बहुत ही जगा देखा होगा ISI Mark का मतब होता है कि यो product standard है यानि ISI Mark को Bureau of Indian Standard नहीं develop किया है ये sign आपको भी guarantee करता है कि precise product यूज़ करते वग आपको किसी प्रकारी casualty नहीं होगी योगी बात है इंडियन कवर्मेंट प्रक्सी जहां पर compromise करना पिल्कुल allowed नहीं है ISI Mark को लगाना हर company को mandatory है जैसे LPG, gas, automobile, kitchen appliances, wiring cables, electric motors और भी बहुत है नमर च्यू, Bureau of Indian Standard, BIS Mark, जी आँ दोस्तों ये वही government company है जो पूरे इंडिया में quality and trust provide करती है BIS Mark का एक sign IS sign होता है जिसे आपने शायदित ध्यान दिया होगा IS Mark सारे electronic product में होता है For example, mobile care, power banks, iPhones के पीछे, AC, refrigerator, etc. दोस्तों ये sign भी user को ये guarantee कर देता है कि electronic device जो आप use कर रहें वो उसमें किसी प्रकार की दुर गटना गटने की बहुत कम chance है अगर आप किसी भी type का electronic product लेते हो और उस पर ये IS sign नहीं देखते हो तो मैं कहूंगा कि वो सोच समझ कर ही ली जाएगा क्योंकि वो made in China ही होगा और चाइना प्रोड़क की कोई guarantee नहीं होती है फासी ये लोगों तो पूरे इंडिया में famous है फासी दो सवरा साल एक autonomous body है जो ministry of health and family welfare government of India ने form किया है जरा सर फासी साएं food safety of regulation ने इंडिया को control करता है इंडिया में फासी ही responsible होती है पूरे public health को balance करने के लिए अगर कोई अपना company खोलना चाता है food beverage accelerated तो सबसे पहले उसे इंडियन government यानि फासी से license लेना होता है तब ही वो अपने products को market में sell कर सकता है अगर किसी ने जुरत की without license sell करना तो उसके पूरे family एक बहुत बड़े problem में फस सकती है क्योंकि बात है करोरों लोगों की जिससे पूरा देश चलता है फासी की अभी current chair में रिता टियोटा है और इस फासी की headquarter नियू देली में ही मौजूद है दोस्तो वीडियो चला कर तो इसे like, comment, share कर ना भूले और मेरे चैनल में से इंफॉर्मेटिव को सब्क्राइब करके बैल आइकन को ही प्रेस कर ले ताकि इस चैनल से लेटेड इंट्रेस्टिंग वीडियो आपको अप्रोड होते ही मिल जाए थैंक्स पर वाचिंग